हेलो फ्रेंड्स, मैं Kiran, मैं अपने चैनल मम्मी का ढाबा में आपका स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये डिश आपको पसंद ज़रूर आएगी और पसंद आने पर आप लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। और चलिए बनाते हैं स्टफ़ उत्तपम। उसे बनाने के लिए हमें चाहिए।
एक कटोरी सूजी, हाफ़ कटोरी चावल का आटा, एक कटोरी दही, एक गाजर कद्दूकस किया हुआ, एक बारीक कटा हुआ प्याज, चार से पाँच बारीक कटा हुआ बीन्स, एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक टमाटर बारीक कटा हुआ। तड़का के लिए राई, हरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, करी पत्ता और खाने वाला सोडा। अब बैटर का तैयारी करते हैं। बाउल लेंगे, बाउल में दही डालेंगे, उसमें दो पिंच सोडा डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद अच्छी तरह से उसे फेंटेंगे। तब तक फेंटेंगे जब तक उसमें बबल्स ना दिखने लगे। उसे अच्छी तरह से फेंटें। सोडा डाले हैं इसलिए उसे अच्छी तरह से फेंटें। अच्छी तरह से फेंटने के बाद उसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद उसमें सूजी डालेंगे। सूजी थोड़ी थोड़ी ही मात्रा में डालें। थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालने से लम्स नहीं बनेगी और उसे मिलाते रहें। अच्छी तरह से मिलाएँ। फिर इसमें सूजी डाल के मिलाएँगे और पानी की ज़रूरत लगे तो बीच में पानी भी डालेंगे। तो थोड़ी सी अब पानी डाल दें थोड़ी सी और अच्छी तरह से मिलाएँ। दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे और फिर उसे फेंट लेंगे। चावल का आटा आप अपने अनुसार डालें। बैटर का थिकनेस देख के दो चम्मच, चार चम्मच जो डालना है आप डाल सकती हैं। चावल के आटा डालने से क्रिस्पी होता है। अच्छी तरह से उसे फेंटें। अब मेरा बैटर तैयार हो गया और हम इसे आधा घंटा के लिए ढक के रेस्ट पर छोड़ देंगे। आधा घंटा होने के बाद इसे हम बैटर देखेंगे। सूजी पूरी तरह से सोख कर हो गया। अब हम तड़का का तैयारी करते हैं।
तवा में आप कढ़ाई में भी बना सकती हैं, मैं तर, तवा में बनाती हूँ। तेल डाल दिए एक चम्मच, उसमें राई डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे। देखिए राई चटकने लगी, करी पत्ता डाल के ढक दिए। अब इसे अच्छी तरह से मिलाएँगे। इसे तब तक मिलाते रहें जब तक ये ब्राउन ना हो जाए करी पत्ता। अब मैं गैस ऑफ कर देती हूँ, नहीं तो ज़्यादा काला हो जाएगा करी पत्ता। अब इसे बैटर में डाल देंगे। और अच्छी तरह से मिला देंगे। अब बनाते हैं उत्तपम के लिए। तवा में तेल तेल डालेंगे और दो चम्मच बैटर डालेंगे। आपके ऊपर है कितना बड़ा छोटा बनाना चाहती है साइज। फिर सारी कटी हुई सब्जी डालेंगे, जितने भी बारीक कटी हुई सब्जी है आपके पास थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालें, थोड़ी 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 मात्रा में, और उसे बैटर से हम फिर कवर कर देंगे। अच्छी तरह से कवर कर दें, सब्जी दिखनी नहीं चाहिए। और उसे फिर उसे पका लेंगे, दोनों तरफ से ढक के पकाएंगे, जो अंदर भी पक जाए। देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसका। पलट के अच्छी तरह पकाएं, दोनों तरफ से ढक के ज़रूर पकाएं, नहीं तो सब्जी नहीं पकेगी। फिर बीच बीच में चेक करती रहें। देखिए कितना अच्छा इसका फूला हुआ है, कलर भी बहुत प्यारा आया है। वाह। अब इसको हम सर्विंग ट्रे में निकाल लेंगे और अपने मनपसंद चटनी के साथ सर्व करेंगे।
आप इस डिश को ट्राई ज़रूर करें और अगर पसंद आए तो शेयर ज़रूर करें। Thank you.